प्रश्न एक, भारत के पहले नैनो डीएपी प्लांट का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? आपका ऑप्शन है A Madhya Pradesh, B Uttar Pradesh, C Gujarat, D Punjab. आपका सही उत्तर है सी। प्रश्न दो, national cooperative for exports limited को किसने लॉन्च किया? आपका ऑप्शन है A Amit Shah, B Rajnath Singh, C Anurag Thakur, D R K Sinha. आपका सही उत्तर है ए। प्रश्न तीन, केंद्रीय कैबिनेट ने किस देश के साथ सेमीकंडक्टर सप्लाई चेन पार्टनरशिप के लिए सहयोग ज्ञापन को मंजूरी दी है? आपका ऑप्शन है A France, B Germany, C Singapore, D Japan. आपका सही उत्तर है डी। प्रश्न चार, एशियाई पैरा खेलों के पुरुष डिस्कस थ्रो में किस भारतीय ने स्वर्ण पदक जीता? आपका ऑप्शन है A Atul Saxena, B Neeraj Yadav, C Rakesh Bhaira, D Mohit Sinha. आपका सही उत्तर है बी। प्रश्न पाँच, बंगाल की खाड़ी में उठे चक्रवाती तूफान हामून को किस देश द्वारा नाम दिया गया है? आपका ऑप्शन है A Pakistan, B Bangladesh, C Iran, D Kuwait. आपका सही उत्तर है सी। प्रश्न छह, किस भारतीय अमेरिकी को अमेरिकी राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी और नवाचार पदक से सम्मानित किया गया? आपका ऑप्शन है A Vivek Ramaswamy, B Ashok Gadgil, C Arun Mehra, D Ajay Bagga. आपका सही उत्तर है बी। प्रश्न सात, संयुक्त राष्ट्र विश्व विकास सूचना दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए 24 अक्टूबर, बी 25 अक्टूबर, सी 26 अक्टूबर, डी 27 अक्टूबर। आपका सही उत्तर है ए।
प्रश्न आठ, इंडिया मोबाइल कांग्रेस के सातवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? आपका ऑप्शन है ए मुंबई, बी नई दिल्ली, सी लखनऊ, डी जयपुर। आपका सही उत्तर है बी। प्रश्न नौ, भारतीय वायुसेना कमांडरों के दो दिवसीय सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? आपका ऑप्शन है A Narendra Modi, B Rajnath Singh, C Amit Shah, D Anurag Thakur. आपका सही उत्तर है बी। प्रश्न दस, राजनेता ली केकियांग का निधन हो गया है, वह किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे? आपका ऑप्शन है A Bhutan, B Thailand, C Japan, D चीन। आपका सही उत्तर है डी। प्रश्न ग्यारह, केंद्रीय कैबिनेट ने जमरानी बांध परियोजना को मंजूरी दे दी है, ये किस राज्य से संबंधित है? आपका ऑप्शन है A Bihar, B Madhya Pradesh, C Uttarakhand, D Rajasthan. आपका सही उत्तर है सी। प्रश्न बारह, केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान किस राज्य में 124 पीएम श्री स्कूलों का शुभारंभ किया? आपका ऑप्शन है A Haryana, B Uttar Pradesh, C Assam, D Punjab. आपका सही उत्तर है ए। प्रश्न तेरह, भारत के किस खिलाड़ी ने एशियाई पैरा खेलों में 50 मीटर राइफल्स एसएच एक इवेंट में स्वर्ण पदक जीता? आपका ऑप्शन है A Ajay Sinha, B Rahul Kumar, C Siddharth Babu, D Amit Anand. आपका सही उत्तर है सी। प्रश्न चौदह, मलेशिया के अगले किंग के रूप में किसे चुना गया है? आपका ऑप्शन है A Sultan Ibrahim Sultan Iskandar, B Al Sultan Abdullah, C Al Sultan Ibrahim, D इनमें से कोई नहीं। आपका सही उत्तर है ए।